हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC के बारे में। कल के दिन आपको यहाँ पर इसके रिजल्ट्स देखने को मिलने वाले हैं। कल है 12 अगस्त। दो चीज़ें कल आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट देखने को मिलेंगी, एक तो रिजल्ट्स और दूसरा क्या है वो हम आगे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सेकेंडली, यहाँ पर अगर आप देखते हो तो कैबिनेट की तरफ से बहुत बड़ा डिसीज़न कल रात में निकल कर आया है रेलवे से रिलेटेड, उसका इम्पैक्ट शेयर पर कैसा पड़ने वाला है वो भी हम बात करेंगे। और थर्डली, जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई है, क्या उसका इम्पैक्ट IRFC के शेयर प्राइस पर कुछ पड़ने वाला है या फिर नहीं, ये भी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। एक वीडियो ऑलरेडी मैंने बनाई हुई है जो कि मैंने एक घंटे पहले अपलोड की हुई है, जिसमें हिंडनबर्ग्स की जो रिपोर्ट आई है जिसमें उन्होंने डायरेक्टली सेबी के चेयरपर्सन को ही टारगेट कर लिया है अदानी के केस में। वो वीडियो आप प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो के बाद ज़रूर जाकर देखना, सो that कल के लिए आपका पोर्टफोलियो जो है लॉस में ना जाए। क्या कुछ करना चाहिए, क्या कुछ सही गलत है, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करी हैं, तो इस वीडियो के बाद जाकर ये वीडियो जरूर देखना, आपसे यही रिक्वेस्ट है। देखो, यहाँ पर IRFC की क्लोजिंग हुई थी 0.61 के नेगेटिव पर और लगभग 180 के आसपास की क्लोजिंग जो है वो शेयर है, स्पेसिफिकली 179, ठीक है। तो 180 के आसपास ये शेयर जो है वो अभी आ चुका है। अब एक एक कर कर चीज़ों पर नज़र डालते हैं। मैं आपको सबसे पहले चार्ट पैटर्न के थ्रू ही समझा देता हूँ। देखो, ये जो ब्लू लाइन बन रही है ये है इसका रेजिस्टेंट लेवल, ठीक है, यानी कि शेयर यहाँ तक जाके एक टाइम पे रुक सकता है। ये जो लेवल बन रहा है ये इसका बन रहा है सपोर्ट लेवल, ठीक है। तो कितना सपोर्ट है, ये है 168 का, और ये सपोर्ट लेवल तब का है जब एक बड़ी गिरावट हो सकती है। अभी शेयर जैसे मैंने आपको बताया 180, ये जो लाइन बन रही है 180 के आसपास चल रहा है। अपर साइड में जो इमीडिएट रेजिस्टेंट है, इमीडिएट रेजिस्टेंट कौन सा बन रहा है, 184 का। अब यहाँ से आप एक चीज़ और देख पा रहे होगे, जैसे कि मैंने आपको सपोर्ट लेवल बता दिया, सपोर्ट है जो प्रॉपर डाउन साइड में अगर चला जाता है तो 168 का, रेजिस्टेंट है एक अच्छी लेवल जाती है तो 194 का। अभी भी अगर आप देखोगे तो शेयर जो है वो लगभग 20% के आसपास के डिस्काउंट पर अवेलेबल नज़र आ रहा है, ठीक है। तो ये आपको देखने को मिलेगा। फिर अगर आप यहाँ पे जून के महीने में देखते हो तो एक चीज़ और नज़र आएगी, जो कॉन्टीन्यूअसली इसको सपोर्ट मिला था वो मिला था 180 के लेवल पर, और शेयर अभी वहीं पर ही ट्रेड कर रहा है। अब 180 का लेवल के आसपास ही ऑलरेडी ट्रेड कर रहा है। इससे अगर ये नीचे चला गया तो 170 तक ये जा सकता है, उससे नीचे के चांसेस बहुत कम नज़र आ रहे हैं। तो ये जो लेवल है यानी कि 170 का, इस पर आप एक बाय ऑन डिप वाली स्ट्रेटजी फॉलो कर सकते हो। बाय ऑन डिप पर आप यहाँ पर यानी कि हर गिरावट पर 170 के बाद अगर कोई गिरावट होती है, हर गिरावट पर आप थोड़ी-थोड़ी जो क्वांटिटीज़ हैं वो खरीद कर चल सकते हो। ऐसी एक स्ट्रेटजी आप फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो हमने यहाँ पर लेवल्स के बारे में बात कर ली, सपोर्ट रेजिस्टेंस के बारे में बात कर ली। अब बात करेंगे कल के बारे में, कल क्या कुछ होगा। तो सबसे पहले तो कल आएंगे इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट्स, ठीक है। क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। आरबीएनएल के रिजल्ट्स ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ख़राब आए हैं। अब यहाँ पर जब आईआरएफसी के रिजल्ट्स आएंगे तो क्या कुछ एक्सपेक्टेशन है। देखो, कंपनी ने पिछले टाइम में काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, तो यहाँ पर उम्मीद तो ऐसी नहीं है कि आरबीएनएल की तरह आएंगे, लेकिन आरबीएनएल ने भी चीज़ें अच्छी परफॉर्म करी थी, लेकिन उसके रिजल्ट्स बहुत ज़्यादा ख़राब आए हैं, तो एक्सपेक्टेशन मेरी साइड से तो अभी खास कुछ नहीं है। लेकिन जैसे कि पहली चीज़ होगी क्वार्टर वन, और सेकंड चीज़ क्या होगी, सेकंड चीज़ होगी Dividend. Dividend दिया जाएगा अप्रूवल बेसिस पे, अगर अप्रूव हो जाता है तो, ठीक है। तो यहाँ पर Dividend जो है वो पॉइंट सेवन ज़ीरो का दिया जाएगा, और ये अगर आप देखते हो तो डेट ये दे रखी है 22 अगस्त, ठीक है। 22 अगस्त तक आपके डीमैट में, अ, जो आईआरएफसी के शेयर्स हैं वो होने चाहिए, तभी आपको यहाँ पर Dividend मिलेगा, अदरवाइज़ आप एलिजिबल नहीं होगे। कमेंट बताइए आपके पास अभी इस टाइम पर आईआरएफसी के शेयर हैं या फिर नहीं है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग फिर आप एलिजिबल हो गए इस Dividend के लिए। अब बात करते हैं जो कैबिनेट मिनिस्टर की मैं बात कर रहा था, कैबिनेट की तरफ से बड़े डिसीजंस आए हैं। देखो, आईआरएफसी, आरबीएनएल समेत रेलवे कंपनीज के लिए आई बड़ी खुशखबरी, चौबीस हज़ार करोड़ का जो खर्चा है यानी कैपेक्स है वो करने का ऐलान हो गया है। यानी कि नरेंद्र मोदी सरकार ने आठ नए रेलवे लाइन प्रोजेक्ट्स को मंजूरी दी है। इस प्रोजेक्ट की लागत लगभग चौबीस हज़ार छः सौ सत्तावन करोड़ है और ये प्रोजेक्ट दो हज़ार तीस इकतीस तक पूरा होगा। अब यहाँ पर अगर आप देखते हो बजट में जो उम्मीदें थी वो तो नहीं पूरी हुई, इस वजह से बजट के बाद से कॉन्टिन्यूसली आपका रेलवे का पोर्टफोलियो डाउन जा रहा है। अब जब ये न्यूज़ निकल कर आ रही है कि आठ नए रेल लाइन का जो प्रोजेक्ट है वो यहाँ पर मंजूरी दे दी गई है, तो इसके बाद अब माहौल जो बनेगा वो पॉजिटिव बनेगा। अब जब इसमें माहौल पॉजिटिव बनेगा तो यहाँ पर जैसे कि देखो ये चौबीस हज़ार छः सौ सत्तावन करोड़ का प्रोजेक्ट बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, जिसमें चौदह जिलों को कवर करा जाएगा, सात राज्य को कवर करा जाएगा, नौ सौ किलोमीटर का जो टोटल है वो रेंज आपको देखने को मिल रही है। तो ये कोई छोटा मोटा प्रोजेक्ट नहीं है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, बहुत टाइम तक चलेगा। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा किसको मिलेगा? आईआरएफसी को मिलेगा। पूरी फाइनेंसिंग कौन करेगा? आईआरएफसी करेगा। तो इस वजह से ये एक बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ है। पूरी डिटेल में अगर जानना है तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। बाकी बात करें कि सरकार के इस ऐलान से फ़ायदा जो है RBNL, Titagarh rail system, IRFC, Jupiter wagon और यहाँ पर एक और कंपनी है, इनको मिल सकता है। सरकार के जो आत्मनिर्भर भारत है उसकी मुहिम के अकॉर्डिंग ये जो है प्रोजेक्ट्स देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से इसमें इन कंपनीज में जो सिचुएशन है पहले से तो बहुत बेटर हो ही गई है। 26 पर आईपीओ आया था, आज के टाइम पर दो सौ रुपये तक के लेवल पर जा चुका है और अभी भी 170 पर करेक्शन के बाद ट्रेड कर रहा है। लेवल्स मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। तो यहाँ से जब ये मोमेंटम आया है तो एक पॉजिटिव साइड में चीज़ें जा रही हैं। अब देखो जैसे क्वार्टर वन के जो रिजल्ट्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे आफ्टर 3:30, यानी कि इसका इम्पैक्ट कल के दिन मार्केट के पर IRFC के शेयर पर नहीं पड़ेगा, मंडे के दिन नहीं पड़ेगा, ट्यूसडे को पड़ेगा। तो उस अकॉर्डिंग ये रिजल्ट्स आप देखोगे और जैसे ही रिजल्ट आएगा मैं आपके सामने वीडियो रख दूंगा। अब बात करते हैं दो चीज़ों की। सबसे पहले जैसे मैंने आपको बता दिया, ये जो कैबिनेट की तरफ से इतना बड़ा डिसीजन आया है तो मेरे ख्याल से कल आपको पॉजिटिव इम्पैक्ट IRFC, RVNL और बाकी के स्टॉक्स पर देखने को मिलेगा, क्योंकि काफ़ी टाइम से करेक्शन आ रहा है और ये RSI भी इनका न्यूट्रल चल गया। सेकंड चीज़ है हिंडनबर्ग्स। तो हिंडनबर्ग्स की जो रिपोर्ट आई है, अगली वीडियो आप देखोगे हिंडनबर्ग्स वाली मेरी, तो उसमें आपको समझ में आ जाएगा कि किसको टारगेट किया गया है। बट जहाँ तक जो ओवरऑल चीज़ें हैं मार्केट में कल हो सकता है आपको थोड़ी सी पैनिक सिचुएशन देखने को मिल जाए, क्योंकि इसमें डायरेक्टली सेबी को ही टारगेट कर दिया गया है और जब मार्केट रेगुलेटर को टारगेट किया गया है तो डेफिनेटली मार्केट में गिरावट हो सकती है, लेकिन आपको रेलवे के स्टॉक में चांसेस कम हैं कि आपको कोई गिरावट देखने को मिले, बल्कि हो सकता है रिकवरी देखने को मिल जाए। गिरावट किस में होगी वो वीडियो आप ये वाली जाके देखना, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा सो that आपके पोर्टफोलियो में अगर कोई भी ऐसा स्टॉक है जो इससे इंपैक्ट हो रहा हो तो आप उसकी स्ट्रेटेजी उस अकॉर्डिंग बना पाओ। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।